अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज हम जो है दो बुक्स एक साथ रिव्यू करेंगे और दोनों बुक्स रिव्यू साथ करने का मकसद ये कि आज doctor Abdul Qadeer Khan साहब जो है वो इंतकाल फरमा गए 85 इयर्स की एज में। He was considered the father of the Pakistani nuclear bomb. 1974 में जब इंडिया ने अपना न्यूक्लियर अटैक किया 1971 की वॉर के uh, बाद, तो Pakistan ने उन्नीस सौ अट्ठानवे काफ़ी सालों बाद फिर फाइनली अपना न्यूक्लियर बॉम्ब फाड़ा चागी के मकाम पे 1998 मई 28 को। और ये एक बहुत ज़रूरी स्टेप था Pakistan के लिए, क्योंकि अगर Pakistan अपना न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं फाड़ता और इंडिया के पास न्यूक्लियर वेपन्स होते तो जो हमारा South Asian रीजन है, जो इंडिया Pakistan बहुत बड़े एक दूसरे के दुश्मन है इस एरिया में, तो वो एक पावर इम्बैलेंस आ जाता है। इससे मसला ये होता कि इंडिया हमें कभी भी थ्रेट कर सकता था किसी भी बेसिस पे, मैन पावर के हिसाब से या टैंक्स के हिसाब से, जहाज़ों के हिसाब से हम किसी भी जगह पे आर्मी, नेवी, एयरफोर्स कहीं भी उनसे मुकाबला कर सकते हैं। लेकिन अगर हम न्यूक्लियर बॉम्ब ना बनाते तो Pakistan जो है वो कभी भी इंडिया से ऐसे आंखों से आंखें नहीं मिला के बात कर सकता, क्योंकि अब इंडिया को पता है कि भाई हमने बम मारा तो कहीं Pakistan भी अपना एक आध बम तो मार ही देगा। तो दो किताबें हम रिव्यू करेंगे और दोनों में जो सेंट्रल रोल है वो है Abdul Qadeer Khan साहब का, लेट Abdul Qadeer Khan साहब का। तो सबसे पहले तो मैं आपको कदीर Khan साहब के बारे में थोड़ी सी मोटी मोटी हिस्ट्री बता दूं। कदीर Khan साहब father of Pakistani nuclear bomb, लेकिन वेस्ट के लिए जो आपके वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, अमेरिका, यूरोप, पूरा यूके वगैरह, उनके लिए he is considered one of the biggest threat. CIA के अपने एक अफसर के अपने अल्फाज हैं कि कदीर Khan अगर उसामा बिन लादेन से ज़्यादा ख़तरनाक नहीं थे तो कम से कम उसामा बिन लादेन जितने ख़तरनाक तो ज़रूर थे, क्योंकि उन्होंने जो तीस साल में aq khan network नाम की एक चीज़ क्रिएट की, जिससे उन्होंने लिबिया, ईरान और नॉर्थ कोरिया को जो है वो आ, मतलब वॉर हेड में यूज़ होने वाला न्यूक्लियर मादा जो है, जिसको न्यूक्लियर मटेरियल कहते हैं, वो क्रिएट करने की हेल्प की। उसके अलावा उसके लिए जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होता है, जो आपको सब सेटअप लगाना पड़ता है उसको वेपन में कन्वर्ट करने के लिए, उसका पूरा वो ट्रेड करते रहे। ये बात उन्होंने 2004 में टेलीवाइज्ड इंटरव्यू में साफ़ सुथरी कही और बहुत सी और बातें। खैर वो डीजे साइंस कॉलेज के पढ़े हुए थे। आ, हमारे यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है कि जी गोरा जो, जो गोरे सिस्टम से पढ़े हुए हैं, ओ लेवल से पढ़े हुए हैं, ओ लेवल सिस्टम से निकले हुए हैं, ए लेवल कैम्ब्रिज सिस्टम से बेसिकली निकले हुए हैं, वही लोग कुछ ज़िंदगी में कर पाते हैं। लेकिन उन्होंने साबित किया कि गवर्नमेंट कॉलेज का लड़का, और उसके बाद कराची यूनिवर्सिटी से मेटलर्जी में उन्होंने मास्टर्स किया, तो कराची यूनिवर्सिटी का एक लड़का भी जो है दुनिया को जो है ऐसे हिला के रख सकता है। तो ये उनका एक छोटा छोटा है। उसके बाद वो नेदरलैंड चले गए, डच कंपनी में काम करना शुरू हुए। वहाँ पे उन्होंने जो वहाँ पे डच कंपनी जो थी वो यूरेनियम का ही सारा काम करती थी, तो वहाँ उन्होंने ये देखा कि भाई किस तरह जो है यूरेनियम को अलग किया जाता है।
बहुत सिंपल अल्फाज में एक मशीन होती है जो बहुत फास्ट चलती है, सेंट्रीफ्यूज कहते हैं उसको, वो उससे यूरेनियम अलग किया जाता है। और एक सिस्टम था जो Pakistan यूज़ कर रहा था जो स्लो था और उससे यूरेनियम निकालना काफ़ी मुश्किल था। तो कदीर Khan साहब ने फाइनली Zulfiqar ali bhutto जो उस ज़माने में प्राइम मिनिस्टर थे Pakistan के, उनसे कांटेक्ट किया और उनको बोला यार इकहत्तर की जंग तो हम हार गए। ये स्टेटेड हिस्ट्री है कि उन्होंने कहा था कि इकहत्तर की जंग हम हार गए और मुझे बड़ा दुख है और मैं नहीं चाहता कि ऐसा कभी दोबारा हो, तो हमें इंडिया के शाना बशाना खड़ा होना पड़ेगा in weaponry in and all of that. तो हमें एक न्यूक्लियर बम भी बनाना ज़रूरी हो गया बहुत। तो इसलिए वो डच कंपनी को जब पता चला कि भाई ये तो प्लान चोरी कर रहे हैं कि कैसे एक न्यूक्लियर रिएक्टर बनाया जाता है, न्यू यूरेनियम को वेपनाइज कैसे किया जाता है, तो उनके खिलाफ उन्होंने कोशिश की उनको पकड़ने की, लेकिन वो भाग के Pakistan आ गए। 1983 में नेदरलैंड्स में उनके खिलाफ एब्सेंशिया में एक केस भी हुआ, और लेकिन तब तक वो Pakistan आ चुके थे और वो अपना जो है सेटअप यहाँ पे लगा चुके थे। khan research laboratories नाम की एक चीज़ है जो aq khan के नाम पे ही तकरीबन है, उसमें उन्होंने जी फिर 1998 में Pakistan को एटमी धमाके करके दिए। एटमी धमाकों से पहले बहुत सारी हमारे यहाँ पे मिथ्स हैं कि जी एटमी धमाकों से पहले नवाज शरीफ पे बड़ा प्रेशर था, ये था वो था, अमेरिका नहीं चाहता था हम बम धमाके करें, फलाने नहीं चाहते थे, फलाने नहीं चाहते थे, लेकिन बड़ी मेहनत से बड़ी मुश्किल से बम धमाके कर ही लिए गए ताकि हम इंडिया के बराबर खड़े हो सकें। तो जो पहली किताब है, फ़ौरन से किताबों की तरफ चलते हैं मोटे मोटे इंट्रोडक्शन के बाद। जो सबसे पहली किताब है उसका नाम है Pakistan's nuclear bombs Hassan Abbas, और ये उन्होंने लिखी थी 2018 में। अब किताब का नाम है Pakistan nuclear bombs. आप पाकिस्तानी न्यूक्लियर बॉम्ब की बात करें और doctor Abdul Qadeer Khan की बात ना करें, ऐसा हो नहीं सकता। तो इस किताब में भी उन्होंने जो है बहुत छोटे छोटे, मैं आपको अगर पॉइंटर्स बताऊं तो किताब में सबसे पहले तो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ देखने को मिलती है कि Pakistan का जो न्यूक्लियर प्रोग्राम था, जब उन्होंने 1998 में फिर फाइनली पांच टेस्ट मिसाइल्स फाड़े चागी के मकाम पे, तो उसके लिए वो कहते हैं कि उनको चाइना और सऊदी अरेबिया ने हेल्प की इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में, जो बिल्डिंग पूरी बहुत लंबा सेटअप होता है वेपनाइज करने के लिए यूरेनियम को, बहुत मुश्किल काम होता है, ऐसे मतलब मजाक नहीं है कि एक दिन फैक्ट्री लगाई दूसरे दिन बम बन गया, काफ़ी मुश्किल काम होता है। तो हमारा जो पहला गौरी मिसाइल था वो बनाने में उसकी जो सेटअप था, इंफ्रास्ट्रक्चर उसका था, उसमें हमें चाइना और सऊदीया ने हेल्प की। ये तो सबसे पहले इनकी किताब में एक रेवलेशन है, इससे पहले ये बात नहीं की गई थी। उसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है जो Hassan Abbas साहब अपनी किताब में बताते हैं, इंपॉर्टेंट इसलिए है कि 2004 में जब कदीर Khan साहब ने टेलीवाइज इंटरव्यू में एतराफ़ किया कि जी मैं ऐसे एक नेटवर्क चला रहा था, मैं लोगों को जो है वेपन सप्लाई कर रहा था, सब कुछ कर रहा था, उसमें उन्होंने ये बहुत क्लियर अल्फाज में कहा कि ना मुझे सिविल गवर्नमेंट की कोई पीछे से बैकिंग थी ना मिलिट्री की। लेकिन इस किताब में वो काफ़ी एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज़ जो कि उन्होंने लंदन और बहुत जगह पे जा बहुत से लोगों से इंटरव्यूज़ किए, एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज़ और बहुत तगड़ी सोर्सेज इस्तेमाल करके उन्होंने ये साबित किया किया है किताब में। अब किताब सच है झूठ है ये तो किताब वाला बेहतर बता सकता है, लेकिन किताब में उन्होंने लिखा है कि मिलिट्री की उनको बहुत अच्छे से बैकिंग थी during all of his operation, जो कि khan network ऑपरेशन था दुनिया में लोग कंट्रीज़ को वेपन्स और न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन की तरफ लेके जाने की। कहते हैं कि मिलिट्री उसके पीछे इन्वॉल्व थी, लेकिन वो कहते हैं कि सिविलियन गवर्नमेंट को बिल्कुल नहीं पता था कि क्या हो रहा है। तो ये किताब में एक रेवलेशन है। <clears throat> इस किताब की ये वाली जो रेवलेशन है ये इसलिए इंपॉर्टेंट है कि पाकिस्तानी मिलिट्री जो है वो वैसे ही बड़ी इस मामले में मानी जाती है कि जी वो अपने न्यूक्लियर एसेट्स की भी हिफाजत नहीं कर सकते। तो उसके बाद ये एक और बदनामी की बात है कि Hassan Abbas साहब की किताब में लिखना, Hassan Abbas साहब का ये लिखना कि मिलिट्री जो है वो इन्वॉल्व थी aq khan के ऑपरेशन में और इलीगली दुनिया में बाकी कंट्रीज जो मैंने तीन नाम लिए, लिबिया, नॉर्थ नॉर्थ कोरिया और ईरान, इनको न्यूक्लियर वेपन और उनका इंफ्रास्ट्रक्चर और डिज़ाइंस कि किस तरह आखिर वो निकाला जाता है और उसको वेपनाइज किया जाता है, ये सारा कुछ बेचने में aq khan network की मदद जो है मिलिट्री कर रही थी। ये Hassan Abbas साहब की किताब में एक कन्फेशन है। तो ये दो मोटे मोटे पॉइंट्स हैं कि चाइना सऊदीया ने आपको हेल्प की पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने में और अपना फिर बम बनाने में, और दूसरी चीज़ सिविल गवर्नमेंट जो है वो बिल्कुल उनको पता भी नहीं था, वो सो रहे थे शायद, वो तो वैसे ही सोते ही रहते हैं। तो मिलिट्री जो है वो aq khan network की बैकिंग कर रही थी, ये इनकी किताब में। जो हमारी नेक्स्ट बुक है उसका नाम बहुत इंटरेस्टिंग है, उसका नाम है Shopping for Bombs. मतलब आप बच्चों के पैम्पर लेने जाते हैं, घर का दूध लेने जाते हैं, दही अम्मा मंगवा रही होती है, धनिया पुदीना, आप जा रहे हैं शॉपिंग करने बॉम्ब्स के लिए। और ये लिखी है Gordon Corera ने, जो कि एक सिक्योरिटी कॉरेस्पॉन्डेंट थे B S B B C के लिए। और ये किताब 2006 में उन्होंने लिखी थी, 2004 में aq khan ने अपना एतराफ़ किया, 2006 में उन्होंने ये किताब लिखी। अच्छा जी, Hassan Abbas साहब की किताब में दो मेन पॉइंट्स थे। इस किताब में आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। एक तो पूरी हिस्ट्री मिलती है, किस तरह aq khan साहब जो है वो Pakistan आए और किस तरह नेदरलैंड्स में वो काम कर रहे थे और किस तरह उन्होंने प्लान्स चोरी किए, फिर उनको यहाँ लाया गया, सब कुछ। आ, लेकिन जो आपकी सबसे मेन मेन बातें हैं वही मैं बातें कर लेता हूँ, क्योंकि किताब पूरी रिव्यू करना काफ़ी मुश्किल है। लेकिन मोटे मोटे पॉइंट ये है कि उन्होंने ईरान को, नॉर्थ कोरिया को और लीबिया को तो दिया। इसमें उन्होंने लेकिन एक बहुत बड़ी रेवलेशन जो की है, सबसे बड़ी रेवलेशन इस किताब में Shopping for Bombs में, वो ये है कि सी आई ए जो कि अमेरिकन इंटेलिजेंस एजेंसी है और एम आई सिक्स जो कि ब्रिटिश यूके की इंटेलिजेंस एजेंसी है, उन्होंने जो है काफ़ी मेहनत से, काफ़ी कोशिश करके, काफ़ी साल लगा के आखिर मुअम्मर गद्दाफ़ी जो कि लीबिया के लीडर थे उनको मनाया और उनसे एतराफ़ करवाया कि जी aq khan network एग्जिस्ट करता है और ऐसे ऐसे जो है ब्लैक मार्केट में आपको बॉम्ब, न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के फार्मूला, उसके प्लान, उसके ब्लूप्रिंट सब कुछ अवेलेबल है। तो ये मुअम्मर गद्दाफ़ी साहब को सी आई ए और एम आई सिक्स ने किसी तरह कन्विंस किया और उन्होंने जो है फिर जो aq khan network है उसको खोल के सामने रख दिया कि भाई इस तरह इस तरह मेरी डीलिंग्स हुई थी और बहुत हाई वायर डीलिंग्स थी, बहुत महंगी डीलिंग्स थी। हाई वायर मतलब बहुत ज़्यादा पैसे में जो है वो आपको ब्लू प्रिंट्स और वो सब मिल रहा था। तो ये एक सबसे बड़ी रेवलेशन है उनकी किताब में। उसके अलावा बहुत सारी और बातों में सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मुझे इस किताब में लगती है वो ये है कि उन्होंने एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज़ किए हैं बहुत सारे लोगों के, पाकिस्तानी बहुत सारे ऐसे लोग जो इन्वॉल्व थे aq khan के साथ, जो लोग जो फुल नेटवर्क में इन्वॉल्व थे उनके इंटरव्यूज़ हैं। फिर लंदन वाशिंगटन जो है, जो मतलब बेसिकली आप एम आई सिक्स और सी आई ए को बोलते हैं, उनके बहुत से इंपॉर्टेंट लोग सी आई ए के और एम आई सिक्स के, उनके एक्सक्लूसिव इंटरव्यूज़ हैं, एक्सक्लूसिव कोट्स हैं। तो ये किताब बड़ी वेल सोर्स्ड है कि ऐसा नहीं है कि किसी रैंडम बंदे का बस लिख दिया अनोनिमसली, भाई एक बंदे ने बोला, उन्होंने नाम लिख के सोर्सेज लिख के बहुत अच्छे तरीके से किया। तो आ, ये दोनों किताबें हमें ये आ, मतलब बेसिकली इनसे निकलता है, आपका जो समरी निकलती है निकलती है कि aq khan साहब for Pakistan he was the greatest hero. अगर वो बॉम्ब नहीं बनाते तो आज हम इंडिया से आंखें मिला के नहीं देख सकते थे। जंग की बात जब भी होती है इंडिया इसी वजह से शायद पीछे हट जाता है, because they have better military. सही है, वो उनके <laughs> फौजी टिकटॉक और इधर उधर वीडियोस पर रोते भी रहते हैं कि हमारे पास खाना नहीं है खाने को। लेकिन अच्छी बात यह है कि हम चाहे उनके 2000 बंदे भी हों और हमारे पास 100 बंदे भी हों, आज बात सिर्फ आ जाती है न्यूक्लियर वेपन्स पे, क्योंकि हर किसी का एक, हर मुल्क का एक थ्रेशोल्ड होता है ऑफ वॉर कि भाई आप इतने दिन लड़ सकते हैं। इंडिया का ज़्यादा है, हमारा कम है। तो इंडिया हमसे कभी भी फुल फ्लेज वॉर में नहीं है। जो छोटी मोटी ठस ठुस यहाँ वहाँ लगी रहती है वो इंडिया बदतमीज़ियाँ करता रहता है, हम जवाब देते रहते हैं। लेकिन ये बात जानना बहुत ज़रूरी है कि अगर हमारे पास न्यूक्लियर आर्म्स नहीं होते, आज हमारे पास जो गौरी मिसाइल है वो नहीं होता, तो इंडिया कब का हम पे अटैक कर चुका था। ग्राउंड में तो हम शायद उनसे लड़ सकते हैं, लेकिन न्यूक्लियर एसेट्स अगर हमारे पास नहीं होते तो हम उनसे शायद ना लड़ पाते। तो aq khan साहब की ये बहुत बड़ी एक आ, हमारे लिए कंट्रीब्यूशन है, तो उसको हम कभी नहीं भुला सकते। तो he is considered a national hero in Pakistan. But the problem is कि वेस्ट उनको जो है, जो मैंने बिल्कुल वीडियो के शुरू में बताया कि सी आई ए के एक बंदे ने खुद बोला कि भाई he was in equal threat to Osama bin Laden, मतलब उसामा बिन लादेन को पकड़ लो या aq khan को। हुआ ये एंड में कि 2004 में मुशर्रफ साहब को उन्हें जो है गिरफ्तार करना पड़ा। अच्छी बात ये थी कि उनको किसी को दिया नहीं गया, लेकिन यहाँ पे उनको फिर हाउस अरेस्ट में रखा गया। वो हाउस अरेस्ट में रहे काफ़ी साल कि भाई उनका है, और एतराफ़ भी उन्होंने कर लिया कि हाँ भाई मैंने दिए थे ये सब न्यूक्लियर सीक्रेट्स, बहुत वेल गार्डेड सीक्रेट। जिन मुल्कों के पास न्यूक्लियर एसेट्स होते हैं वो इन सीक्रेट्स को बहुत वेल गार्डेड रखते हैं। लेकिन aq khan साहब ने एतराफ़ किया कि मैंने ये लोगों को बेचे या फ्री में दिए, जो भी था वो उनकी अपनी मर्जी थी, बेचे या फ्री में दिए। लेकिन मेन बात यह है कि उन्होंने एतराफ़ कर लिया और उन्होंने क्लियरली बोला कि मिलिट्री और सिविल गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं थी। Hassan Abbas साहब किताब में कहते हैं कि मिलिट्री इन्वॉल्व थी, और जो Gordon corera है वो कहते हैं कि आपकी जो सी आई और एम आई सिक्स है, गद्दाफी ने उनकी हेल्प की, मुअम्मर गद्दाफी ने, कि किसी तरह वो aq khan network को पकड़ सके। तो ये चीज़ें जो हैं आपको दो किताबें, दोनों के टाइटल पेज पे aq khan की तस्वीर है, इसलिए ये दो किताबें मेरी मैंने पढ़ी भी थी और देखी भी कि क्या आखिर है क्या aq khan network क्या है। तो अगर आपको मौका मिले ये दोनों किताबें पढ़ें, आपको बहुत डिटेल में पता चलेगा कि आखिर aq khan Abdul Qadeer Khan को गिरफ्तार किया क्यों गया था, हाउस अरेस्ट पर रखा क्यों गया, और उन्हें प्रेसिडेंशियल पार्डन मुशर्रफ साहब को क्यों देना पड़ा। हमने तो उन्हें माफ़ कर दिया, लेकिन हाउस अरेस्ट पर उन्हें रखना पड़ा दुनिया को दिखाने के लिए। लेकिन एक अच्छी बात भी थी कि मुशर्रफ साहब ने बहुत अच्छा काम किया कि उन्हें किसी के हवाले नहीं किया, और चोरी उन्होंने की नहीं की, न्यूक्लियर प्रोलिफरेशन जो प्रॉब्लम है खुद दुनिया में कितने लोगों के पास न्यूक्लियर बॉम्ब और किसी वक्त भी डर होता है फट ना जाए, खुद ही अंदर पड़े पड़े ना फट जाए या कोई आगे फाड़ ना दे किसी मुल्क पे और पूरी दुनिया के लिए मसला बन जाए। तो ये एक बहुत अलग टॉपिक है, इस पर किसी दिन और बहस करेंगे। Till then, till my next books, दुआ करें aq khan साहब के लिए, अल्लाह उन्हें उनके दर्जात बुलंद करे। उन्होंने हमारी Pakistan को जो है एक बहुत अच्छी चीज़ बना के दी। अगर वो ना होते तो आज शायद हम इंडिया के सामने सर झुका के खड़े होते। लेकिन Pakistan इंडिया का मैच भी आ रहा है, वो भी ज़रूर देखें। Most probably I do a video on that too, Pakistan India के मैच पे। दुआ करें मैं देखने जा सकूँ। लेकिन till then take care, till next book take care, अल्लाह हाफिज़। किताबें पढ़ते रहें।